हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल पे नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों आज है ट्वेंटी फोर्थ जनवरी 2022। बात करेंगे इस वीडियो पे एक monopoly company IEX Indian Energy Exchange Limited की फाइनली क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आउट हो चुका है। साथ में कंपनी ने DIVIDEND का भी अनाउंसमेंट किया। तो DIVIDEND का नोटिस हम बाद में पढ़ेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम रिजल्ट कैसे आया है उसके ऊपर मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे दिखाऊंगा। उसके साथ साथ दोस्तों इसका इंपैक्ट कल मार्केट के अंदर कैसे देखने को मिलेगा इसके ऊपर भी हम पूरा डिटेल में बात करेंगे। रिक्वेस्ट करूंगा पूरा अंत तक जरूर देखना वीडियो को। सबसे पहले चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट किए फटाफट रिजल्ट को पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ध्यान से देखना दोस्तों कि जितने भी नंबर्स हैं सारे इन लैक्स के फिगर पे है और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बताऊंगा ताकि आपको समझने में थोड़ा सा ईजी लगे। तो यहाँ पे बेसिकली तीन क्वार्टर का रिजल्ट है। सबसे पहले यहाँ पे आप देखिए ये करेंट क्वार्टर यानी दिसंबर 2021 का रिजल्ट, यह है लास्ट क्वार्टर यानी सितंबर 2021 का रिजल्ट और यह है लास्ट ईयर दिसंबर 2020 का रिजल्ट। यहाँ पे हम ये तीनों क्वार्टर को एक साथ कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले आता है कंपनी का revenue from operation and others income को ऐड करने के बाद टोटल इनकम। तो कंपनी का इस क्वार्टर यानी दिसंबर 2021 पे टोटल इनकम हुआ है 130 करोड़ रुपए का। ध्यान देना पूरा का पूरा नंबर इन लैक्स पे है और मैं आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। टोटल 130 130 करोड़ का टोटल इनकम जनरेट किया इस क्वार्टर में, जो कि लास्ट क्वार्टर यानी यहाँ पे सितंबर 2021 पे कंपनी का टोटल इनकम हुआ था 122 करोड़ रुपए। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली आप देख सकते हो कि कंपनी का क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार रहा टोटल इनकम की सेगमेंट पे। एंड अगर हम बात करें लास्ट ईयर का, तो लास्ट ईयर 2020 की दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम का नंबर आया था सिर्फ और सिर्फ 96 करोड़ रुपीस। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस और भी शानदार रहा। तो चलिए टोटल इनकम के ऊपर अगर हम बात करें कंपनी का परफॉर्मेंस तो बहुत ही अच्छा रहा। अभी हम बात करेंगे तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस। टोटल एक्सपेंसेस दोस्तों इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कंपनी कितने भी कमा ले, अगर अपने जो खर्चा है कंपनी का यानी एक्सपेंस उसके अंदर अगर अंडर कंट्रोल नहीं रखा तो डेफिनेटली कंपनी का जो प्रॉफिट है उसके अंदर कुछ खास जंप देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का जो इस क्वार्टर में टोटल एक्सपेंसेस का नंबर आया है सिर्फ और सिर्फ तेईस करोड़ तिरसठ लाख रुपए का, जो कि लास्ट क्वार्टर सितंबर 21 पे कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस का नंबर था 20 करोड़ 19 लाख रुपए का। यानी टोटल रेवेन्यू बढ़ने के साथ साथ कंपनी का जो टोटल एक्सपेंसेस है उसके अंदर भी हमें जंप देखने को मिला क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे। एंड लास्ट ईयर की अगर हम बात करें 2020 की दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का टोटल एक्सपेंसेस का नंबर आया था 20 करोड़ 35 लाख। यानी अगर देखा जाए दोस्तों कंपनी का जो total revenue year on year पे जितना बड़ा है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए टोटल एक्सपेंसेस उतना ज़्यादा हमें इंक्रीज नहीं हुआ है। यानी ईयर ऑन ईयर पे कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही शानदार हमें देखने को मिला। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, कंपनी ने कमाया कितना यानी नेट प्रॉफिट।
तो नीचे यहाँ पे आप देख सकते हो कि टैक्स वगैरह सब कुछ भरने के बाद जो बचता है उसे हम प्रॉफिट फॉर द पीरियड या तो नेट प्रॉफिट कहा जाता है, जो कि इस बार दोस्तों कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार रहा, मतलब ईयर ऑन ईयर भी एंड क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी, जो कि इस क्वार्टर यानी दिसंबर 2021 पे कंपनी ने नेट प्रॉफिट कमाया 80 करोड़ 73 लाख रुपीस, 80 करोड़ तिहत्तर लाख रुपए, पूरा का पूरा फिगर इन लाख पे, तो मैं जिसका आपको करोड़ पे कन्वर्ट करके बता रहा हूँ। लास्ट क्वार्टर की अगर हम बात करें जहाँ पे दिसंबर 2021 पे कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट आया था 77 करोड़ 38 लाख रुपए का, यानी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ने के साथ साथ कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है उसके अंदर भी हमें बहुत ही शानदार जंप देखने को मिला क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। But year on year basis पे कंपनी का प्रदर्शन या परफॉर्मेंस और भी बेहतरीन रहा। 58 करोड़ पॉइंट वन फोर टोटल यहाँ पे कंपनी का, यानी अट्ठावन करोड़ चौदह लाख का कंपनी नेट प्रॉफिट आया था लास्ट ईयर 2020 की दिसंबर क्वार्टर में, जो कि अगर हम बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस यानी टोटल इनकम के अंदर भी जितना शानदार जंप देखने को मिला, ठीक वैसे ही नेट प्रॉफिट के अंदर भी बहुत ही शानदार जंप देखने को मिला। अब हम चलिए नीचे चल के देखते हैं कि कंपनी ने अर्निंग पर शेयर कि, कितना रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का जो बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस यानी 0.90 की बेसिक एंड डाइल्यूटेड ईपीएस है, जो कि लास्ट क्वार्टर में था 0.87 का एंड लास्ट ईयर पे था 0.65 का, यानी कंपनी की जो नेट प्रॉफिट या टोटल रेवेन्यू के बढ़ने के साथ साथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी एंड ईयर ऑन ईयर पे भी कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है यानी ईपीएस उसके अंदर भी हमें बहुत ही शानदार जंप देखने को मिला। अब चलिए नीचे चल के हम देखेंगे कंपनी का कहाँ से कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ है। तो डेफिनेटली दोस्तों कंपनी जहाँ से मोनोपोली है यानी पावर एक्सचेंज सेक्टर, जो कि इंडिया के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही कंपनी वह है आईएक्स। तो पावर एक्सचेंज सेक्टर से कंपनी ने इस बार टोटल रेवेन्यू कमाया 126 करोड़ रुपए के ऊपर, जहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी आप देख सकते हो एंड उसके साथ साथ ईयर ऑन ईयर भी दोनों ही सेगमेंट पे हमें जंप देखने को मिला पावर पावर एक्सचेंज की सेक्टर से। नेक्स्ट अगर हम बात करें गैस एक्सचेंज की सेक्टर से, जो कि कंपनी का इस क्वार्टर में टोटल रेवेन्यू आया है चार करोड़ चौहत्तर लाख का, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी एंड ईयर ऑन ईयर भी दोनों इस सेगमेंट पे हमें अच्छा खासा जंप देखने को मिला। तो ओवरऑल अगर हम बात करें कंपनी का परफॉर्मेंस इस क्वार्टर में बहुत ही शानदार रहा, चाहे हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें चाहे हम ईयर ऑन ईयर की बात करें, दोनों ही सेगमेंट पे कंपनी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कि कंपनी ने DIVIDEND कितना दिया सर, तो यहाँ पे चलिए DIVIDEND का नोटिस भी फटाफट देख लेते हैं और ध्यान से समझ लेना चीज़ों को। तो कंपनी ने इस बार DIVIDEND डिक्लेयर किया 100% का। 100% किस तरह, जो अब यहाँ पे बिगिनर्स को समझ नहीं आएगा, क्योंकि देखिए कोई भी कंपनी अगर DIVIDEND देता है वो हमेशा फेस वैल्यू के ऊपर ही दिया जाता है। तो IEX का फेस वैल्यू है एक रुपये और DIVIDEND डिक्लेयर किया एक रुपये का, मतलब एक वैल्यू वाला फेस वैल्यू रुपये वाला शेयर एक रुपये का DIVIDEND दिया, मतलब अपने फेस वैल्यू के ऊपर टोटल 100% का DIVIDEND कंपनी ने डिक्लेयर किया पर इक्विटी शेयर के ऊपर। नेक्स्ट अगर हम बात करें DIVIDEND का रिकॉर्ड डेट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी ने जो DIVIDEND रिकॉर्ड डेट रखा फोर्थ फरवरी 2022 को, यानी उसके अकॉर्डिंग थर्ड फरवरी ये DIVIDEND का एक्स डेट होना चाहिए। अब ध्यान से सुनना, आप अगर सेकेंड फरवरी या तो उसके पहले IEX का शेयर खरीदते हो तभी जाके आपको DIVIDEND पाने के लिए एलिजिबल होंगे। अदरवाइज आपके पास अगर IEX का शेयर है ऑलरेडी तो डेफिनेटली आप यहाँ पे DIVIDEND पाने के लिए ऑलरेडी एलिजिबल होंगे। But still dividend, stock split, bonus देख के कभी भी कोई भी शेयर में इन्वेस्ट मत करना। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है तभी जाके आप इन्वेस्ट कर सकते हो। अ-, अगर हम बात करें, बहुत लोग यहाँ पे सोचेंगे कि एक रुपये का DIVIDEND तो बहुत ही मिनिमम है। अगर देखा जाए दोस्तों कंपनी का जो शेयर है 240 के आसपास आज की डेट पे गिरावट के साथ साथ, तो डेफिनेटली उस शेयर के साथ अगर हम कंपेयर करोगे दोस्तों यहाँ पे DIVIDEND आपको काफ़ी ठीक ठाक लगेगा, मतलब डिसेंट DIVIDEND ही कंपनी यहाँ पे डिक्लेयर किया है। तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे IEX, जो कि आज की डेट पे हमें ऑलमोस्ट 5% के ऊपर गिरावट हुआ। इस शेयर के अंदर कल इंपैक्ट कैसे देखने को मिलेगा, ध्यान से सुनना। आप, आप भी मुझे कमेंट करके बताना कि आपका क्या ओपिनियन है, आपको क्या लगेगा, मतलब क्या लगता है कि कल, अ, तेज़ी होगा या गिरावट देखने को मिलेगा फिर से। तो IEX की शेयर के अंदर आज की डेट में तो 5% की गिरावट देखने को मिला। तो मुझे जो चीज़ लगता है IEX के शेयर के अंदर कि कल डिपेंड करेगा पूरा पूरा मार्केट के ऊपर। ध्यान से सुनना, कल अगर मार्केट रिकवर किया तो डेफिनेटली IEX के अंदर हमें तेज़ी देखने का चांस है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, अगर आप ध्यान से देखोगे IEX के अंदर पहले भी मार्केट क्रैश के टाइम पे जब जब गिरावट हुआ था, यहाँ पे देखिए 238, उसके पहले भी देखिए यहाँ पे 240 के आसपास, उसके पहले भी देखिए 230 के आसपास, ये जो लेवल है यानी 230 से 240 रुपए का लेवल, यही लेवल से बार बार हमें जो बाउंस बैक करता हुआ नजर आया IEX का शेयर। यानी जब जब ये शेयर इसी लेवल पे पहुंचता है, आप देख सकते हो इसी लेवल से ही इसके अंदर स्ट्रॉन्ग बाइंग प्रेशर हमें देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली जिस कारण मैं आपको बोल रहा हूँ कि कल अगर मार्केट रिकवर किया तो डेफिनेटली इसके अंदर भी हमें तेजी देखने को मिलेगा। बट अनफॉर्चुनेटली मार्केट ही अगर गिर, गिर गया तो डेफिनेटली वहाँ पे दोस्तों आपको गिरावट से कोई रोक नहीं सकता। इवन आज की डेट पे भी आप देख सकते हो मार्केट इतना गिरने के बाद भी काफ़ी शानदार हमें डिलीवरी देखने को मिला लगभग 36% के ऊपर। तो अब देखना यह है कि कल मार्केट कैसा रिएक्ट करता है IEX की शेयर की परफॉर्मेंस के ऊपर। तो वीडियो कहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।